प्रश्न है, एक पिता अपने पुत्र की आयु का चार गुना है। सोलह वर्ष बाद वह अपने पुत्र की आयु से दुगना हो जाएगा। उनकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। इतनी बातें दी गई हैं और कह रहा है दोनों की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। तो जो अज्ञात है उसको हम मान लेते हैं। तो चलिए मान लेते हैं कि पुत्र की आयु x है। माना माना पुत्र की पुत्र की वर्तमान आयु जो हमें निकालना है उसको हम मान लेते हैं। वर्तमान आयु बराबर x वर्ष, यानी पुत्र कितने साल का है? X वर्ष का है। अब यहाँ से निकालेंगे, एक पिता अपने पुत्र की आयु का चार गुना है, ये वर्तमान समय में अपने पुत्र की आयु का चार गुना है। तो यहाँ से निकालेंगे पिता की वर्तमान आयु, पिता की वर्तमान आयु वो कितनी है? पुत्र की आयु का चार गुना, तो चार गुना यानी चार गुणे एक्स, तो हो जाएगा चार एक्स वर्ष। अब हम आगे बढ़ते हैं। सोलह वर्ष बाद वह अपने पुत्र की आयु से दुगना हो जाएगा। अब कह रहा है कि सोलह वर्ष बाद पिता क्या हो जाएगा? अपने पुत्र की आयु का दुगना हो जाएगा। तो सोलह वर्ष बाद इन दोनों की जो उम्र होगी वो बदल जाएगी। भाई अगर इस समय ये यक्स वर्ष का है तो सोलह वर्ष बाद इसकी आयु बढ़ जाएगी, एक्स प्लस सोलह वर्ष हो जाएगी और इसकी आयु भी बढ़ जाएगी। यानी पिता और पुत्र दोनों की उम्र क्या होगी? सोलह वर्ष और ज्यादा हो जाएगी। तो चलिए हम यहाँ निकालते हैं सोलह वर्ष बाद, सोलह वर्ष बाद पुत्र की आयु, पुत्र की आयु कितनी हो जाएगी? एक्स प्लस सोलह इतनी वर्ष। और सोलह वर्ष बाद जो है, सोलह वर्ष बाद पिता की आयु, पिता की आयु क्या हो जाएगी? वर्तमान समय में चार एक्स वर्ष थी, तो हो जाएगी चार एक्स प्लस सोलह वर्ष। तो हमने क्या किया, हमको जो ज्ञात करना है उसको मान लिया कि माना पुत्र की वर्तमान आयु एक्स वर्ष है। तो यहाँ से प्रश्न से कह रहा था कि वर्तमान समय में जो पिता की उम्र है वो पुत्र की चार गुनी है। तो उससे हमने निकाल लिया कि पिता की वर्तमान उम्र क्या है, तो चार एक्स वर्ष है। अब कह रहा सोलह वर्ष बाद वह अपने पुत्र की आयु से दुगना हो जाएगा, तो सोलह वर्ष बाद दोनों की आयु बदल जाएगी।
तो पुत्र कितने वर्ष का हो जाएगा? X प्लस सोलह वर्ष, और पिता हो जाएगा चार एक्स प्लस सोलह वर्ष। अब प्रश्न के हिसाब से जो कथन कह रहा है उससे हम समीकरण बनाएँगे। प्रश्नानुसार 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 सोलह वर्ष बाद की बात कर रहा है कि पिता अपने पुत्र की आयु का दुगना हो जाएगा। पिता की आयु पिता की आयु वो होगी दो गुना दो गुणे पुत्र की आयु, पुत्र की आयु। यही कह रहा है। अब पिता की आयु कौन वाली आयु? सोलह वर्ष बाद की बात कर रहा है। यहाँ सोलह वर्ष बाद वाली जो आयु है यहाँ रखेंगे उसका मान। तो सोलह वर्ष बाद पिता की आयु क्या है? चार एक्स प्लस सोलह, चार एक्स प्लस सोलह वर्ष बराबर का चिन्ह लगाएँगे, दो गुणे पुत्र की आयु। कौन वाली आयु? वर्तमान आयु नहीं, वर्तमान आयु तो हमें निकालना है, सोलह वर्ष बाद वाली आयु, एक्स प्लस सोलह, एक्स प्लस सोलह। अब ये देखिए समीकरण है, इस समीकरण को हल कर लेंगे, बस x का जो मान आएगा यहाँ पे रख देंगे, बस दोनों की वर्तमान आयु निकल जाएगी। तो चार एक्स प्लस सोलह, यहाँ ब्रैकेट को हटा दिया हमने। अब दो से ब्रैकेट को हटाएँगे तो दो का गुणा एक बार x में होगा, फिर एक बार सोलह में होगा, तो दो एक्स प्लस सोलह दूना बत्तीस। अब जो चर पद है उनको एक तरफ और जो अचर पद है उनको दूसरी तरफ, तो चार एक्स और दो एक्स एक तरफ कर लेंगे तो दो एक्स को इधर लाएँगे तो हो जाएगा माइनस दो एक्स बराबर उधर था बत्तीस और इस सोलह को उधर ले जाएँगे तो हो जाएगा माइनस सोलह। पक्षांतर का नियम है कि एक तरफ से दूसरे तरफ ले जाएँगे तो जो प्लस है वो माइनस हो जाएगा, जो माइनस होता है वो प्लस हो जाता है। अब चार एक्स में से दो एक्स निकालेंगे तो क्या बचेगा? दो एक्स। तो दो एक्स बराबर इधर बत्तीस में से सोलह गए तो बचा सोलह। अब हमें x का मान निकालना है तो x को बाएँ पक्ष में लिखेंगे, सोलह दाएँ पक्ष में था, दो को उधर ले जाएँगे दाएँ पक्ष में तो पक्षांतर करेंगे तो देखिए दो और x के बीच में गुणा का चिन्ह छिपा है, जब गुणा का चिन्ह छिपा होगा तो उधर जाएगा तो भाग में बदल जाएगा, तो सोलह बटे दो, तो दो इक्कम दो और दो अट्ठे सोलह कट गया, तो x बराबर क्या आया? आठ। और x क्या है? पुत्र की वर्तमान आयु है। हमें क्या निकालना है? पिता और पुत्र दोनों की वर्तमान आयु निकालना है। तो इस तरह से हम लिखेंगे पुत्र की वर्तमान आयु वर्तमान आयु बराबर कितनी है? X, और x बराबर क्या आया है? आठ आया है, यानी आठ वर्ष। पुत्र इस समय कितने साल का है? आठ साल का है। पिता की पिता की वर्तमान आयु बराबर है चार एक्स वर्ष। चार एक्स तो चार गुणे एक्स, चार गुणे एक्स कितना है? आठ। तो हो जाएगा चार गुणे आठ बराबर बत्तीस, बत्तीस वर्ष। यानी पिता और पुत्र की जो वर्तमान आयु है वो क्या है? पुत्र की आयु आठ वर्ष है और पिता की आयु बत्तीस वर्ष है।